राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Shyam Ka Zayka में। तो आइए देखते हैं बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई ध्यान देने योग्य बहुत ही ज़रूरी बातें। अपना कीमती समय निकालकर जरूर सुने। नंबर एक, मकई रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मददगार है। इसका सेवन करने से ह्यूमिडिटी बूस्टर होती है, जो शरीर को कई रोगों से लड़ने के लिए सहायता करती है। साथ ही पाचन भी दुरुस्त होता है। इससे ये लीवर को हेल्दी रखने में बहुत ही मदद करती है। इसके सेवन करने से भूख लगने की समस्या भी दूर हो जाती है। तो दो नंबर पर देखते हैं, तिल का सेवन शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। सर्दियों में इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। सर्दी में इसकी चकली, हलवा और लड्डू बनाए जा सकते हैं। ये सर्दियों के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। इसमें हाई मात्रा में fibre, vitamin A, calcium, protein और अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो कई रोगों से बचाने में मदद करते हैं। इसके नियमित सेवन करने से पाचन शक्ति मजबूत होती है, साथ ही शरीर को अंदर से यह गर्म रखता है। पर इसका सेवन आप सर्दी में ही करें, गर्मी में नहीं। नंबर तीन, जो औरतें बूढ़ी नज़र आने लगे, अगर वह अनार के रस में दही मिलाकर पी ले तो उनको बूढ़ापन धीरे धीरे कम हो जाएगा और वह जवान नज़र आने लगेगी। चार, जो औरतें रोज़ाना सोने से पहले गाय के दूध में सौंफ डालकर पीती हैं, उन्हें बुढ़ापा जल्दी नहीं आता है। पाँच, दोस्तों, पान में एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व का खजाना पाया जाता है, जो जोड़ों में होने वाली परेशानी और दर्द को काफ़ी हद तक कम कर सकता है। छः, चेहरे पर निखार लाने के लिए हल्दी वाला पानी पीना चाहिए। इससे चेहरे पर दाग धब्बे धब्बे दूर हो जाते हैं। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है और ये दाग धब्बों को बहुत ही जल्दी दूर कर देती है। सात, गाजर के जूस में विटामिन सी के साथ एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जो ह्यूमिडिटी को मजबूत करने के साथ मौसमी बीमारियों से बचाते हैं। सर्दियों में अक्सर खांसी, जुकाम और गले में दर्द की समस्या हो जाती है। ऐसे में गाजर का जूस पीने से इन बीमारियों से आसानी से बचा जा सकता है। आठ, डायबिटीज़ के मरीजों मरीजों के लिए सोयाबीन बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसमें प्रोटीन ठीक मात्रा में पाया जाता है। इसका सेवन करने से शरीर में शुगर को मैनेज करने में फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा भी सोयाबीन खाने से शरीर में इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक रहता है।
नंबर नौ पर है, तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी और कफ में आराम मिलता है और अगर आपको खांसी है तो उसमें भी बहुत ही जल्दी आपको आराम मिलेगा। दस, अगर आपको कमर दर्द की समस्या से परेशानी है तो रोज़ाना दोपहर को थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी में गर्म करके पी लें। इससे दर्द में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। नंबर ग्यारह पर है, रोटी खाने के बाद सेब का एक टुकड़ा खा लेने से रोटी जल्दी हजम हो जाती है। बारह, दोस्तों शहद त्वचा को नमी प्रदान करता है और ब्राउन शुगर डेड स्किन से छुटकारा दिलाती है। तो शहद और ब्राउन शुगर को मिलाकर आप एक पेस्ट बना लें और चेहरे पर पाँच मिनट तक सर्कुलर मोशन में मसाज करें और उसके बाद पानी से चेहरे को धो लें। आप देखेंगे कि चेहरे पर चमक आ जाएगी और चेहरा बिल्कुल साफ हो जाएगा। तेरह, यदि चेहरे पर दाने निकल रहे हैं तो फिटकरी को हल्के हाथों से चेहरे पर रगड़ने से दाने बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। तो नंबर चौदह पर देखते हैं हम। हम अक्सर एक ही बोतल या कंटेनर में पानी भरकर रख देते हैं और जब वह ख़त्म हो जाता है तो दोबारा भरते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसा करना सही है या नहीं? ये बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर पानी को अगले दिन तक भी ना पिया गया हो तो वह उसमें रखा हो तो उसे फेंक देना चाहिए, क्योंकि क्योंकि इसमें बैक्टीरिया पनप सकते हैं जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होते हैं। इसलिए पानी को रोज़ फ्रेश ही भरते रहना चाहिए, पुराना पानी बदल देना चाहिए। पंद्रह, अगर आप अपने बढ़ते हुए पेट को अंदर करना चाहते हैं तो रात को एक टुकड़ा गुड़ खा के करके गर्म पानी पी लीजिए। गुड़ में ऐसे तत्व होते हैं जो एक्स्ट्रा कैलोरी बर्न करने में मदद करते हैं, जिससे मोटापा कम करने में मदद मिलती है। तो सोलह नंबर पर देखते हैं, पीरियड्स के दौरान महिलाओं को थकान, सुस्ती, पेट दर्द और कमर दर्द में समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस दौरान अगर आप सौंफ की चाय का सेवन करें तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और दर्द में आराम दिलाती है। सत्रह, रोज़ाना आठ से दस मुनक्के खाने से शरीर में खून की कमी नहीं होती। इसमें काफ़ी मात्रा में पा, आयरन पाया जाता है जो एनीमिया को दूर करके खून को बढ़ाने में मदद करता है। अट्ठारह, यदि आपको भूख ज़्यादा लगती है और आप वज़न कम करना चाहते हैं तो जब भी आपको भूख लगे तो आप सलाद ज़रूर खाएं। ये वज़न कम करने में बहुत मदद करती है और पेट में हमेशा आपका भरा रहेगा, जिससे एसिड बनने की संभावना नहीं होती है। उन्नीस, पेट की सभी बीमारियों से समस्याओं से निजात पाने के लिए तांबे के बर्तन में पानी रखें और पिए, यह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बीस, पके हुए पपीते के टुकड़े को रोज़ाना चेहरे पर रगड़ने से आपके चेहरे की छाइयों से जड़ से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो नंबर इक्कीस पर है, सफ़ेद बालों से छुटकारा पाने के लिए बादाम के तेल और आंवले के रस को बराबर मात्रा में मिलाकर लगाना चाहिए। बाईस, खाली पेट भीगी हुई अंजीर खाने से डायबिटीज का खतरा कम हो जाता है।
तेईस, दिन में पाँच पाँच मिनट करके एक घंटा रोज उकड़ू ज़रूर बैठे। इससे नसों की ब्लॉकेज ठीक होती है। साथ ही इसे कब्ज, माइग्रेन, एसिडिटी, पेट में गैस बनना, सर दर्द, कमर दर्द, मोटापे जैसे रोगों में फ़ायदा मिलता है। नंबर चौबीस पर है, चीनी और ग्लिसरीन को मिलाकर चेहरे पर रगड़ने से ब्लैक हेड और वाइट हेड्स निकल जाते हैं। पच्चीस, मुल्तानी मिट्टी, नींबू का रस और गुलाब जल को मिलाकर चेहरे पर सूखने तक लगाएँ और फिर हल्के हाथों से रगड़कर पानी से धो लें। ऐसा करने से चेहरे के गड्ढे बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। छब्बीस, शराब शराब न सिर्फ किडनी और लीवर को डैमेज करती है, बल्कि इसकी वजह से आपका दिमाग भी प्रभावित होता है। दरअसल जब शराब पीते हैं तो इससे ब्रेन का ब्लड सर्कुलेशन बिगड़ता है और ब्रेन की नसें सिकुड़ने लगती है, जो डिमेंशिया का कारण बन सकती है। सत्ताईस, काफ़ी ज़्यादा मीठा खाना भी आपकी ब्रेन की कार्यक्षमता को प्रभावित कर सकता है। जब आप काफ़ी ज़्यादा मीठा खाते हैं तो इससे ध्यान केंद्रित करने में परेशानी होती है, साथ ही ब्रेन फॉग का कारण भी बनता है। अट्ठाईस, दोस्तों, टमाटर का सूप स्वादिष्ट होने के साथ साथ काफ़ी पौष्टिक भी होता है। इसमें विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। सर्दियों में अगर एक बाउल गर्मा गर्म टमाटर का सूप पीने पिया जाए तो पेट हमारा भरा भरा रहता है, जिससे वजन घटाने में भी बहुत ही मदद मिलती है। उनतीस, सर्दियों में पालक खूब बिकता है। अगर मोटापा कम करना चाहते हैं तो पालक का सूप पी सकते हैं। पालक का सूप आप गर्मी में भी ले सकते हैं। तीस, खाने के बाद बदहजमी या खट्टी डकार आने की समस्या है तो हम प्याज में नींबू निचोड़ कर खाएं। इससे बदहजमी नहीं होती है और खाना बहुत ही जल्दी हजम हो जाता है। इकतीस, सलाद में चुकंदर का सेवन करने से कभी खून की कमी नहीं होती है। चुकंदर बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, ये सारी जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो आप डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। सही समय पर डॉक्टर की सलाह दे सकती है आपको सुरक्षित जीवन। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में भी इस यूजफुल वीडियो को शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स करें और कमेंट करके हमें बताएँ कि कौन सा टिप्स आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।